हेलो प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज जो हमारा फिफ्थ सेमेस्टर है, पांचवा सेमेस्टर है, उसका एक आ, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा पेपर है, जो हालांकि चॉइस में है, जिसका नाम है व्यावसायिक वित्त, अंग्रेजी में हम इसके लिए business finance कहते हैं, उसका आज हम श्री गणेश कर रहे हैं। और ये जो हमारा क्लास है, फिफ्थ सेमेस्टर है, ये पेड क्लास में हो रहा है, लेकिन यहाँ से जैसे ही टाइम मिलता है तुरंत हम यूट्यूब पे आ, आकर के और पब्लिक क्लास भी देने का पूरा पूरा प्रयास कर रहे हैं। हालांकि इसका जो फुल वर्जन है वो पेड में ही है। तो यहाँ पर आज मैं शुरुआत कर रहा हूं व्यावसायिक वित्त, जिसको हम business finance कहते हैं, bcom फिफ्थ सेमेस्टर की बेस्ट ऑनलाइन कोचिंग आपको हमारे पास से ही प्रोवाइड हो रही है। और पूरे यूट्यूब पे आप सर्च कर लीजिएगा, पांचवें सेमेस्टर को जितने अच्छे से हमारे यहां पर पढ़ाया जा रहा है कहीं पर भी नहीं मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। और उससे पहले जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हो, nine seven one nine eight triple one zero one office का नंबर है, जहां से आप हमसे जुड़ सकते हो। सबसे पहली बात यह होती है कि जब भी कहीं पर व्यावसायिक वित्त यानी business finance की बात आए तो इसको लिखना कहां से शुरुआत करोगे। देखो, इसको लिखना कि व्यावसायिक वित्त से आशय जो व्यापार हम संचालित कर रहे हैं या किसी व्यापारी के द्वारा अपना व्यापार संचालित किया जाता है या किसी कंपनी के द्वारा अपना कारोबार किया जाता है, उसमें कितने धन की आवश्यकता है और वो कहां-कहां से पूरा करना है, इन दोनों कामों को मिला करके हम व्यावसायिक वित्त कहते हैं। व्यावसायिक वित्त दो शब्दों से मिलकर के बना है, व्यावसायिक प्लस वित्त। व्यावसायिक का मतलब होता है सीधे सीधे धन कमाने के उद्देश्य से किए गए समस्त कार्य, और वित्त से आशय होता है रुपए पैसे से। अतः किसी भी कंपनी को संचालित करने के लिए कितने पैसे की आवश्यकता होगी और वो हम कहां से उपलब्ध कराएं, कहां से हम उसकी व्यवस्था करें जिससे हमारा खर्चा भी कम है और हमारा कारोबार एक अच्छे तरीके से चलता रहे, इसी का प्रबंध करना हमारा व्यावसायिक वित्त कहलाता है। पैराग्राफ चेंज करना और लिखना, जो अब मैं बोल रहा हूं कि जिस प्रकार से मनुष्य को कार्य करने के लिए उसके शरीर में रक्त की आवश्यकता होती है, ब्लड की आवश्यकता होती है, ठीक उसी प्रकार से जो हम व्यवसाय संचालित करते हैं उसमें धन की आवश्यकता होती है। यदि मानव शरीर में रक्त ना रहे तो वो किसी काम का नहीं रहता है। ठीक उसी प्रकार से अगर हमारे व्यवसाय में वित्त ना रहे, हमारे कारोबार में अगर हमारे पास में रुपया पैसा खत्म हो जाए, तो समझ लीजिएगा कि जैसे मनुष्य जीवित नहीं रह सकता, ठीक उसी प्रकार से व्यवसाय जीवित नहीं रह सकता।
तो इसलिए इसकी तुलना सीधे मानव शरीर से कर दी गई है। जितना मानव शरीर में ब्लड अच्छा होगा, खून अच्छा होगा, रक्त अच्छा होगा, उतना ही वो कामों में एक्टिव दिखेगा, उसके अंदर ताकत होगी, ऊर्जा होगी, दिमाग काम करेगा और लोगों से हंसते हुए बात करेगा। ठीक उसी प्रकार से अगर व्यापार में रुपए पैसे की अगर कमी पड़ जाए तो व्यापारी का चेहरा उतरा हुआ होगा, जो कस्टमर आएंगे उनसे बात करने में मन नहीं लगेगा, नई नई अपनी योजनाएं हम लागू नहीं कर पाएंगे। इसी कारण से जो अच्छी सेवाएं होती हैं उनके बदले कुछ ना कुछ चार्ज अवश्य जाता है। कभी भी commerce पढ़ने वाले बच्चे ये ना सोचें कि भविष्य में हम व्यवसाय करेंगे तो नुकसान ही होगा, कभी नहीं होगा। शर्त एक बात की है कि आप जिस काम में कदम रखो उस काम में पूरे मन से रखो, तन से रखो और धन से रखो। तो तन मन धन इन तीनों चीजों को लगा करके अगर कोई भी काम करते हो सौ परसेंट सफलता मिलती है। चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे जॉब हो, चाहे कारोबार हो, चाहे किसी भी फील्ड में आप चले जाएं, चाहे उत्पादन का फील्ड हो, चाहे जॉब का फील्ड हो, हर जगह पर तन मन धन तीनों चीजें लगानी ही पड़ती, इसके बाद ही सफलता मिलती है। ओके, और इस प्रकार से जो व्यावसायिक वित्त है इसका अर्थ लिख जाएगा। हालांकि जो लोग पेड क्लास में जुड़े हुए हैं उनके पास में पीडीएफ नोट्स हमने दे दिए हैं, बहुत ही ईजी हैं। कितना लिखना है आपके पास में पूरा मैटर पहुंचा हुआ है, माइंड में सेट करो, बहुत सरल इजी लैंग्वेज में है, माइंड में सेट करो और उसके लिए लिख डालिएगा। ओके, तो आप आगे से व्यावसायिक वित्त का जैसी नाम आएगा क्या लिखोगे कि व्यावसायिक वित्त से आशय धन एकत्र करने व उसका सदुपयोग करने से है, जिससे व्यवसाय सफलतापूर्वक संचालित होता रहे और व्यवसाय में ना तो धन की कमी पड़े ना फालतू धन हमारे व्यवसाय में पड़ा रहे। दोनों बातें हैं बेटा, अगर फालतू पड़ा रहेगा तब भी नुकसान है, क्योंकि वो पैसा कहीं और लगा हुआ होता तो वहां से क्या मिलता हमको, कारोबार से कुछ ना कुछ मुनाफा मिला, और कुछ नहीं तो बैंक में जमा कर दे तो वहां से हमको ब्याज मिलता। तो कभी भी धन को फालतू नहीं रखना चाहिए अपने पास, जहां पर खर्च करना चाहिए वहां पर बिल्कुल चूकना नहीं चाहिए। ओके, तो व्यावसायिक वित्त का हमारे जीवन में भी बहुत महत्व है और बिजनेस में भी महत्व है। अच्छा, इसको रुपए पैसे क्यों नहीं कहा गया, व्यावसायिक वित्त नाम क्यों दिया गया, इस पर भी हम बात करेंगे। व्यावसायिक वित्त यानी व्यवसाय में उपयोग होने वाले, ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। बुक्स की तो लैंग्वेज बहुत टफ होती है, लेकिन वहां क्वेश्चन जरूर बता देते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आ रहे हैं। व्यवसाय में उपयोग हुए धन को वित्त क्यों कहते हैं, वित्त क्यों कहते हैं, यानी क्या कारण है यार कि इसको रुपया पैसा ना कह के हम फाइनेंस कहते हैं। जो फाइनेंस होता है इसका क्या मतलब होता है, वित्त का मतलब क्या होता है? वित्त का मतलब सीधे सीधे मैं बताऊं, होता तो धन से ही है, लेकिन वो धन कहां से आएगा, कितनी मात्रा में आएगा, कितने समय तक रहेगा, कहां पर कब वापस करना पड़ेगा, ये पहले से कोई डिसाइड नहीं होता है। ओके, तो वित्त से आशय रुपए पैसे की व्यवस्था करना है, रुपए पैसे का इंतजाम करना है। जैसे आपको एक कार निकालनी है तो कहते हैं चलो 2 लाख रुपए हैं, अब बाकी फाइनेंस करा देते हैं। तुमको पता है कि वो पैसा कहां का है? किसी को नहीं पता है। बस आपको एक पता है कि हमने जिस कंपनी से फाइनेंस कराया उस कंपनी ने पैसा जमा कर दिया, वो कंपनी कहां से ला रही ये आपको नहीं पता है। ठीक उसी प्रकार से जब कारोबार करोगे, जब व्यवसाय करोगे, तो कभी भी कर्मचारियों को पता नहीं चलता है कि हमारा जो ओनर है, हमारा मालिक है, वो पैसे कहां से इंतजाम करके ला रहा है। इसी कारण से ये चीज हमारी व्यावसायिक वित्त कहलाती है। और कभी भी जो सीक्रेट्स हैं उनको ओपन नहीं किया जाता है। ओके, व्यवसाय में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनका छुपाना भी बहुत जरूरी होता है। ओके, तो ये आपने टॉपिक समझ लिया कि व्यवसाय में उपयोग, उपयोग होने वाले धन को हम वित्त क्यों कहते हैं। वित्त का सीधा कारण रुपए पैसे का प्रबंध करना, अनुमान लगाना, उसका सदुपयोग करना, और अगर फालतू है तो वो कहीं और लगा देना तुरंत, कम है तो फौरन इंतजाम कर लेना। ये सब ऐसे काम हैं जो रुपए पैसे से थोड़े से अलग हैं। रुपए पैसे क्या, यहां पर दस हजार रुपए रखे वो उठाएंगे, यूज में ले लेंगे, लेकिन वित्त में टाइम लग सकता है, इसलिए उसका इंतजाम करना पड़ेगा, इसीलिए वो चीज वित्त कहलाती है। तो वित्त का मतलब आप समझ गए होंगे, उम्मीद तो ऐसी ही है। ये अर्थ मैंने बहुत समझा दिया, ओके, और बाकी पढ़ोगे तुरंत याद हो जाएगा। अब हम बात करते हैं कि यहां पर एक परिभाषा जरूर लिखने के लिए आएगी, और जो परिभाषा है वो हेस्टिंग्स महोदय ने बहुत ही इजी दिया, उस परिभाषा को ही आप लोग लिख के आना कि व्यावसायिक वित्त जो होता है, व्यावसायिक वित्त धन प्राप्त करने तथा व्यय करने की कला एवं विज्ञान का नाम है। ये चीज हमारी क्या होती है कि, अ, व्यावसायिक वित्त धन प्राप्त करने और उसे व्यय करने दोनों की कला एवं विज्ञान का नाम है, ये दिया हुआ है। तो इसके लिए बहुत ही इजी लैंग्वेज में आप एक डेढ़ लाइन में लिख दोगे, परिभाषा आपकी लिख जाएगी। अब हम बात करते हैं व्यावसायिक वित्त के। व्यावसायिक वित्त चाहे इतना ही लिखो और चाहे लिखो रूप, ठीक। व्यावसायिक वित्त है हमेशा दो रूपों में आपको मिलता है। कौन कौन से रूपों में मिलता है? पहले नंबर पे आपकी पूंजी से मिलता है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कैपिटल, ठीक। दूसरा जो मिलता है वह मिलता है मुद्रा, जिसको हम लोग कहते हैं मनी। ठीक, अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान आपका आकर्षित करना चाहूंगा कि ये दोनों टॉपिक व्यावसायिक वित्त के रूप क्यों कहे गए हैं। व्यावसायिक वित्त का मतलब तो समझ में आ गया कि भाई रुपए पैसे की व्यवस्था करना है, उसका अनुमान लगाना है, फिर उसका सदुपयोग करना है। ठीक है, जो व्यवसाय में लगी हुई पूंजी है वो क्या होती? पूंजी किसे कहते हैं? अरे व्यवसाय में लगा हुआ धन क्या कहलाता है? पूंजी कहलाता है। ओके, तो ठीक है भाई, पूंजी तो बिल्कुल वैसे क्लियर हो गई कि हाँ व्यावसायिक वित्त का ही एक रूप है, फाइनेंस का ही एक रूप है। पूंजी कारोबार में लगा हुआ धन हमारा पूंजी कहलाता है बेटा। तो इसका मतलब है कि जितना रुपया हमारी कंपनी में लगा हुआ है वो सारा का सारा हमारी क्या बन गया है? पूंजी बन गया है। अब ये मनी आ गई भैया, मुद्रा, ये चीज क्या है? अरे आपने खूब सुना होगा जब अंतिम खाते बनाए होंगे तो पूंजी के साथ में प्लस होते हैं क्या? दायित्व। ओके, दायित्व क्या चीज है? अरे जो हमारे लिए दूसरे को पे करना चाहिए। जैसे मैं एक टीचर हूं, मेरा काम है कि आप लोगों को मैं अच्छे से अच्छा पढ़ाऊं, अच्छे से अच्छी शिक्षा दूं, ऐसी शिक्षा दूं जो दूसरी जगह ना मिले, ये मेरा दायित्व बनता है। कठिन से कठिन टॉपिक के लिए बहुत इजी कर दूं, ये मेरा दायित्व बनता है। पहले के जैसे पेपर आए थे उनके अनुमान के आधार पर मैं इंपॉर्टेंट निकाल के आपको दूं, ये मेरा क्या है? दायित्व बनता है। आपका भी तो कुछ दायित्व बनता है। आप सोचो फीस पे करना दायित्व बनता है, अरे उससे पहले आपको मेहनत से पढ़ाई करने का दायित्व बनता है। ओके, पढ़ाई करने का दायित्व बनता है। और जितना करोगे लर्न, एक बात याद रखना, उतना ही 100% करोगे अर्न। होता ही है, बच्चे कहते हैं कि बीकॉम कर जाएंगे, इसके बाद पता नहीं क्या करना होगा, नॉलेज नहीं है। सही बात यह है, जरा थोड़ा सा नॉलेज लेकर के आप बाहर तो निकलिए, आप दूसरे लोगों से बहुत आगे दिखाई देंगे। तो आप मेहनत करिए, मेहनत ही बहुत एक ताकत है जिससे हम दूसरे से आगे निकल सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। भाई मैं तो मेहनत करता हूं, बहुत मेहनत करता हूं, तभी आपके लिए कंटेंट इजी से इजी रूप में दे पाता हूं। अब ये बात होती है जो मुद्रा, ये क्या चीज होती है? अरे रुपए का मतलब ही यहां पर मुद्रा से लिया गया है। जब हम पूंजी लगाएंगे तो हमारे लिए क्या होगा कि जब क्रय विक्रय होगा, लोग हमारे यहां से लेन देन करेंगे तो उनसे भी तो पैसा आएगा। जो पैसा आएगा तो वो भी तो हम व्यापार में ही लगाएंगे। तो हमारे जो व्यावसायिक वित्त है इसके दो ही रूप हैं। कौन कौन से रूप हैं? एक तो हमारा पूंजी है और दूसरा हमारा क्या है? मुद्रा का रूप है। ये ऐसे ही डायग्राम बना के आना और लिख के आना इनके बारे में दो दो तीन तीन लाइनें। ओके, और इसमें नकद राशियां शामिल हैं और इसमें व्यवसाय में उत्पादन करने हेतु जितना भी आ, मतलब पदार्थ लगे हुए हैं, मशीनें लगी हुई हैं, संपत्तियां लगी हुई हैं, वो सब शामिल हो जाती हैं। उसका कारण मैं बताऊं, पूंजी प्लस दायित्व बराबर होता है संपत्तियां। ओके, ऐसा क्यों कहा गया है? पूंजी और संपत्तियां ये दोनों एक नहीं होती हैं, ठीक विपरीत होती हैं एक दूसरे के। ऐसा इसलिए होता है, जितना रुपया तुम व्यापार में लगाओगे वो तुम्हारी संपत्ति बनता चला जाएगा। और व्यापारी को व्यापार से अलग करा किसने? पृथक व्यवसाय अस्तित्व की अवधारणा जिसने अकाउंटेंसी आपको पढ़ाई होगी उसने बताया होगा कि व्यापार व्यापारी से अलग होता है। इस कारण से पूरे व्यवसाय का एक दायित्व बनता है कि जिसने संपत्तियां लगाई हैं उसको पैसे वापस करे, जितनी पूंजी लगाई है वो संपत्ति के मालिक को वापस करे। इस कारण से पूंजी को दायित्व का रूप माना जाता है। और संपत्तियां हमारी वो हैं जिनको देख करके हमको आत्मसंतुष्टि होती है, जो हमारे कारोबार में लगी हुई हैं, जिनसे हम मुनाफा कमा रहे हैं, वो सब हमारी क्या है, यहाँ पे संपत्तियां हैं। ओके, तो इस तरह से ये जो हमारा टॉपिक है व्यावसायिक वित्त क्या है। व्यावसायिक वित्त दो शब्दों से मिलकर के बना है, व्यावसायिक प्लस वित्त। व्यापार करने के लिए जितने भी समस्त क्रियाएं की जाती हैं वो सब व्यावसायिक कहलाती हैं। और वित्त का आशय धन से, रुपए पैसे से, उन पदार्थों से है जो रुपए पैसे का काम करते हैं। ओके, जैसे चेक है, आपने देखा होगा कि दे दो भुगतान हो जाता है, रुपए क्यों नहीं कह रहे हैं उसके लिए, फाइनेंस में ही आ जाता है वो, ठीक है, क्योंकि फाइनेंशियल काम कर रहा है वो, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है वो। और जो देय बिल है वो भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, बिल्स रिसीवेबल है जिसको हम प्राप्त बिल कहते हैं, तो चेक है, बिल है, ड्राफ्ट है, हुंडी है, प्रतिज्ञा पत्र है, ये सब फाइनेंशियल में ही आते हैं। ठीक है, तो हम वही कहना चाह रहे हैं आपसे कि रुपए पैसे की व्यवस्था का अनुमान लगाना और व्यवस्था करना, फिर रुपए मिल जाए उसका सदुपयोग करना, ये सारी चीजें जिसमें की जाती हैं उसको हम व्यावसायिक वित्त कहते हैं। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तभी आगे का पार्ट पढ़ाएं। चलिए आगे का पार्ट स्टार्ट करते हैं। और आगे हमारा जो टॉपिक है वो है वित्तीय कार्य, और कभी-कभी लिख के आ जाता है वित्त के कार्य या व्यावसायिक वित्त के कार्य। ठीक है, कैसे भी आए, फंक्शन याद रखना, कार्य याद रखना। और जो मैं आपको दे रहा हूं किताबों में तो मिलेगा ही नहीं, इतना सरल टॉपिक। ठीक है, इतना अच्छे तरीके से मैं इतनी हेडिंग्स दे दूंगा कि शायद आप दो चार किताबों को इकट्ठा करेंगे तब भी आपके पास में नहीं होंगे। अब इनके बारे में दो दो चार चार लाइनें जो आप लिखना चाहो लिख लीजिएगा, और जो लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए पीडीएफ नोट्स मिल ही रहे हैं। पहला जो होता है वह होता है वित्त का अनुमान लगाना।
वित्त का अनुमान लगाना। यानी जब हम वित्तीय कार्य की बात करते हैं तो इसका मतलब है रुपए पैसे संबंधी कार्य करने से पहले सबसे पहले हम लोग अनुमान लगाते हैं। जैसे हमारे परिवार में कोई भी फंक्शन होता है तो हम लोग अनुमान लगाते हैं यार उसमें कितना पैसा खर्च हो जाएगा। सेम द वे जब भी बिजनेस ऑपरेट किया जाता है, बिजनेस किया जाता है, तो उसमें भी ये जरूरत होती है अनुमान लगाने की कि भाई इसमें कितना पैसा खर्च हो जाएगा। ओके, तो ये होता है वित्त का अनुमान लगाना। सेकंड नंबर पे जो हमारा है वह है वित्त की व्यवस्था करना। वित्त की व्यवस्था करना। वित्त की व्यवस्था करने का मतलब है एन मौके पे पैसा मिल जाए। पेपर देने जा रहे हो, पेन आपके हाथ में नहीं है, पेपर में 10 मिनट बचे हैं, कॉपी पेन वाले की दुकान पे जाते हो, 50 का नोट लेके जाते हो, कहते हो भाई 10-10 वाले दो पेन दे दे। वो कहता है कि भाई 20 रुपए खुले हुए लाओ। तुमको ये लगता है कि 30 रुपए की या तो और कोई वस्तु परचेज कर लूं या तो 30 रख ले, पेन तो दे दे। क्यों? आवश्यकता है उस टाइम पे। ठीक उसी प्रकार से यहां पर होता है सेम द वे कि वित्त की व्यवस्था करना, और ऐसी व्यवस्था करना कि मौके मिल जाए, वरना दूसरी कंपनियां आगे निकल जाएंगी, हमारी कंपनी पीछे रह जाएगी। तो पहला होता है अनुमान लगाना, दूसरा होता है वित्त की व्यवस्था करना। नंबर 3, वित्त का सदुपयोग करना। सदुपयोग करने का मतलब है कि ना तो हमको फालतू खर्च करने की जरूरत है, और ये आप अपने जीवन में भी लाइए। आपको जहां पर खर्च करना है वहां पर कभी चूकिए मत, और जहां पर लगे कि हां यहां हमें खर्च नहीं करना चाहिए तो वहां पर मत करिए, जहां काम चल सकता है। तो ये वित्त ही आपको एक दिन कहीं ना कहीं आगे ले जाएगा। मगर पढ़ाई में कहीं पर भी कंजूसी मत कीजिए। कॉपी पेन किताब है, कोई टीचर, अच्छा टीचर मिल रहा हो, कोचिंग, ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो तुमको बहुत आगे ले जाएंगी, तो इनमें मत चूकिए। कहाँ चूकिए? अरे फालतू खर्चे में घूमा फिरी करते हो, उसमें विभिन्न प्रकार के और जो शौक पालते हो, ये सारी चीज़ें पूरी हो जाएंगी कामयाब होने के बाद। तो पहला जो आप अपना टारगेट रखिए, कामयाब होने का रखिए, तो वित्त का सदुपयोग करना। नंबर 4 होता है उद्देश्य का निर्धारण। यानी वित्त की व्यवस्था करने के बाद में उद्देश्य निर्धारित किया जाता है कि हम कितना काम करेंगे, कहां तक करेंगे, किस मंजिल तक करेंगे या कितने लेवल तक करेंगे। तो ये होता है उत-, उद्देश्यों का निर्धारण। नंबर 5, वित्तीय योजना बनाना, वित्तीय योजना बनाना very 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 most important है। ये शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछ लिया जाता है। वित्तीय योजना का मतलब है कि जैसे तुमको लग रहा है कि यार हमारे बिजनेस में 10 लाख रुपए की आवश्यकता होगी आगामी 3 महीने में, तो हमको 10 लाख की व्यवस्था नहीं करनी है। आपको 3 महीने में, क्या लिख दिया मैंने भी, 3 महीने में, 3 महीने में आप ये देखोगे कि 10 लाख की तो आवश्यकता हो रही, इट इज डन, पक्का है, लेकिन 3 महीने में कुछ पैसा भी तो हम बिजनेस से अपने 3 लाख अगर निकाल लेंगे तो व्यवस्था हमें अधिकतम कितनी करनी चाहिए, 7 लाख की करनी चाहिए। हम क्यों यार 10 लाख का ब्याज देंगे, 10 लाख की व्यवस्था करते घूमेंगे, 3 लाख तो हमारे भी पास में आ जाएगा। और ऐसा भी तो हो सकता है कि 3 लाख हमारे पास आ जाएगा, 2 लाख रुपए हम किसी से और उधार कर लेंगे तो 5 लाख की व्यवस्था हमारे पास में हो जाएगी, हम 5 ही लाख रुपए ब्याज पे लें या बैंक से लें। तो ये वित्तीय योजना होती है, फाइनेंशियल प्लानिंग होती है। और जिसने ये काम सीख लिया, समझ लो कि वो एक सफल व्यापारी बनेगा, 100% बनेगा। business finance पढ़ रहे हो, आगे के जितने भी चैप्टर्स हैं वो इसी चैप्टर पे नींव रखी हुई है उनकी, इस चैप्टर को जरूर देख लीजिएगा। और चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो जरूर कर लीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट आपसे जरूर चाहेंगे। ओके, और <clears throat> छठे नंबर पे पूंजी ढांचे, ये चैप्टर है आपका, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूंजी ढांचे को बनाना। पूंजी ढांचे को बनाने का मतलब है कि यहां पर पूंजी ढांचे का मतलब क्या होता है, व्यवसाय में लगी हुई पूंजी की बनावट को पूंजी का ढांचा कहते हैं। इसमें 3 चीजें शामिल होती हैं, कितने हम समता अंशों से पैसा इकट्ठा करेंगे, कितना हम पूर्वाधिकार से इकट्ठा करेंगे और कितना हम ऋण लेंगे। ये तीनों की योजना बनाना होता है, ठीक है। तो पूंजी ढांचे को बनाना होता है। समता अंशधारी कंपनी के मालिक होते हैं, पूर्वाधिकारी जे कंपनी के होते मालिक जैसे ही हैं, लेकिन उनको पहला अधिकार चाहिए, तो सब कुछ उन्हें पहले पहले चाहिए। और ऋण पूंजी हमारी वो होती है जिसमें हम कर्ज के रूप में पूंजी ले रहे हैं, इस पर हमको ब्याज तो चुकाना है, एक दिन पैसे भी चुकाने हैं। तो कौन सा वाला कितना लिया जाए। जब ऋण पर हम ब्याज देते हैं तो हमारा उतने पर इनकम टैक्स नहीं लगता है, ये कंफर्म है। लेकिन समता अंशधारी और पूर्वाधिकारी अंशधारियों को जो लाभांश मिलता है, तो जो लाभांश में हिस्सा मिल रहा है उससे पहले टैक्स लगता है। तो अब आप सोचोगे सबसे ज्यादा इसी में फायदा ऋण पूंजी में, अरे सब कुछ ऋण ले लोगे तो ब्याज बहुत ज्यादा चला जाएगा। समता अंशधारियों को, पूर्वाधिकार को फिर क्या दोगे, कौन तुम पर भरोसा कर लेगा? अडानी जी की जो आ, इतनी बड़ी कंपनियां चल रही हैं, रिलायंस कंपनी चल रही है, आपको पता है कि इन पे कर्ज है लेकिन 51% से कम है, इनकी जो पूंजी है वो 51% से ज्यादा है। अब अगर कोई कंपनी डूबती है तो अडानी जी की सबसे पहले तो अपनी संपत्ति जाएगी ना, तभी तो जो और 50% से कम लोग हैं तो उनका पैसा तो सुरक्षित है। इसीलिए अडानी की कंपनी है, रिलायंस कंपनी है, ये ग्रो बहुत कर रही है। ये commerce वाले जानते हैं, आप लोग जानिए, क्योंकि आप business finance पढ़ रहे हो। ये मौका मिला है, ऐसे चैनल पे आने का मौका मिला है जहां से आपके लिए एक विधिवत ढंग और अच्छे तरीके से, सरल तरीके से आपको पढ़ाने का मौका मिला है। ओके, तो ये तीन चीजें होती हैं। अगला है सातवें नंबर पे अपव्यय को रोकना। ये भी वित्तीय कार्य है। अपव्यय उसके लिए कहते हैं जिसके बिना हमारा काम रुकेगा नहीं, चलता रहेगा और उस खर्च को बचाया जा सकता है। इसे हम क्या कहते हैं? अपव्यय कहते हैं। अपव्यय को रोकना। आठवें नंबर पे लाभांश नीति बनाना। लाभांश नीति क्या चीज होती है? अरे समता अंशों को मिलने वाला फायदा, पूर्वाधिकार अंशधारियों को मिलने वाला फायदा ही तो लाभांश कहलाता है। लाभांश दो शब्दों से मिलकर के बना है, लाभ प्लस अंश, यानी अंशों पर जो पैसा लगा हुआ है उससे मिलने वाला लाभ लाभांश कहलाता है। अब जितना लाभांश मिलेगा मालिकों को ज्यादा, वो उतना ही तो मेहनत करेंगे। जैसे बहुत से बच्चे हैं यूट्यूब पे आ, देखते हैं, कहते हैं सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, फिर एक ऑफिस का नंबर इस पे पहुंचते हैं, फिर वहां पर जो हमारे कर्मचारी हैं उन लोगों के लिए परेशान करते हैं, आ, फ्री दे दो, ये कर दो, वो कर दो, सर ने बोला, यूट्यूब पे बोला, ये बोला, वो बोला। वो नहीं समझते पूरी बात को। वो क्यों नहीं समझते? वो अपने मतलब की बात करते हैं। और यहाँ पर क्या है कि भैया यहाँ पर भी तो कुछ ना कुछ खर्चा आ रहा है। दूसरा चीज है कि जो बच्चे पेड क्लास में जुड़े हुए हैं उनमें कहीं ना कहीं पर जब एक विधिवत तरीके से जब हम लेके चल रहे हैं तो हम टाइम भी तो बर्बाद कर रहे हैं, स्टाफ भी लगा रहे हैं, खर्चा भी कर रहे हैं, सारा काम कर रहे हैं। तो इन सब चीजों को समझने वाला ही तो समझ पाएगा, हर इंसान नहीं समझ पाएगा। तो वही चीज होती है कि यहां पर जितना अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है कंपनी के मालिकों को, उनका ही उतना मन लगता है काम करने में। तो इसलिए लाभांश की नीति बनाई जाती है, योजना बनाई जाती है कि अधिक से अधिक फायदा कमा करके और मालिकों को दिया जाए, जिससे कि वो और पूंजी लगाएं और व्यवस्था करें और काम करें। अगला नौवें नंबर पे वित्तीय विवरणों को तैयार करना। यह भी एक वित्तीय कार्य में ही आता है। वित्तीय विवरणों को तैयार करना का मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट तैयार करना, क्योंकि जिसने हिसाब किताब नहीं रखा, कितना आया कितना गया, कितना पिछले साल आया कितना गया, पिछला पिछले से पिछले साल कितना आया कितना गया, उसी अनुमान पर लग जाता है तुरंत। जैसे हम भी यही करते हैं, हम पहले से ही बता देते हैं कि बेटा इस बार पेपर में ये ये मिलेगा। क्या करते हैं, कई सारे टीचर्स बैठते हैं और उसमें कम से कम दो दो तीन तीन दिन लगाते हैं, फिर ये निष्कर्ष निकालते हैं कि इस वर्ष के लिए क्या आएगा, तो वही मिलता है फिर पेपरों में, बचता नहीं है। क्योंकि हमको लोगों को अनुमान होता है कि यूनिवर्सिटियां पेपर किस तरह से बनाएंगी, पढ़ाते पढ़ाते अनु, अनुभव हो जाता है। और आप लोग तो फर्स्ट टाइम कर रहे हो, इसीलिए हमारे चैनल पर जो लोग वास्तव में ईमानदारी से अगर पढ़ाई कर रहे होंगे तो उनकी परसेंटेज बैक तो बहुत दूर की बात है, क्या बैक होती है हमारे स्टूडेंट्स नहीं जानता है, उनकी मार्किंग अच्छी आती है, वो हमारी देन नहीं है, वो उनकी मेहनत की ही देन है कहीं ना कहीं पर। तो अगला जो होता है दसवें नंबर पे, वह होता है शुद्ध लाभों को बांटना। शुद्ध लाभों का बांटना का मतलब है कि कंपनी को शुद्ध लाभ हो गया तो क्या सब बांट दिया जाए? ना ना ना, उसका कुछ पार्ट भविष्य में अचानक कोई घटना घटित हो जाए, कोई समस्या आ जाए, उसके लिए सुरक्षित रखा जाता है। तो इसलिए शुद्ध लाभ को कितना बांटना है, कितना रखना है बचा करके, ये काम भी किया जाता है। आगे ग्यारहवें नंबर पे विकास हेतु अतिरिक्त पूंजी व्यवस्था। कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं उनको लगता है कि अरे हमारा तो जो ग्राफ है बहुत अच्छा उठ रहा है, आगे आने वाले समय में हम और आगे जाएंगे, तो उनके लिए अतिरिक्त पूंजी की भी व्यवस्था करनी होती है जिससे कि वो आगे बढ़ते रहें। और ये जब वो आगे बढ़ेंगी तो सौ परसेंट है कि जो लाभ है उसकी आ, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आ, दर है वो बढ़ कर के आएगी। नंबर बारहवां, भविष्य की योजना बनाना। बिना योजना के तो कोई काम हो ही नहीं सकता। हम भी आपको पढ़ाते हैं तो पहले एक प्लान करते हैं कि हम इस टॉपिक में क्या-क्या पढ़ाएंगे, ओके, कहाँ तक पढ़ाएंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम लोगों को भी याद नहीं होती, जैसे परिभाषा का दो, दुनिया की सारी परिभाषाएं कोई टीचर रट ले नहीं रट पाया। हाँ, जो सरल लगती है, इजी लगती है, ओके, उसके लिए कहीं लिख लेते हैं, दो दो तीन तीन बार पढ़ते हैं, समझते हैं, फिर आप लोगों को समझाते हैं। तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं फिर आपके लिए मजबूत करती हैं। फिर वही चीज़ जो परिभाषाओं में दी हुई होती है, बड़ी टफ ढंग से होती है, उसको हम सरलता से निकाल करके लाते हैं, तो इसके बाद आपको देते हैं। अब इस तरह से यह अपने वित्तीय कार्य आप देख लीजिएगा। और इसके बाद में अगला टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है जो इस टॉपिक के लिए, जो इस चैप्टर का एंड कर रहा है, ठीक है। चलिए हम समझाते हैं आपके लिए। जितना आज पढ़ा रहे हैं इससे बाहर एक भी वर्ड आपको इस चैप्टर से नहीं मिलेगा। तो पहला चैप्टर आपके लिए पूरा अच्छे से हम समझा रहे हैं। अगली बात आती है वित्तीय निर्णय। वित्तीय निर्णय, फाइनेंशियल डिसीजंस, इसका अर्थ तो बाद में समझाएंगे हम। सबसे पहले वित्तीय निर्णय के प्रकार हम और लिख दें तब समझाएंगे। वित्तीय निर्णय के प्रकार तीन होते हैं। विनियोग निर्णय, विनियोग निर्णय जिसको हम कहते हैं इन्वेस्टमेंट डिसीजंस, ओके। दूसरे नंबर पर जो होते हैं वो होती हैं वित्त पूर्ति निर्णय, तीसरा जो हमारा होता है वह होता है लाभांश निर्णय, इसे हम कहते हैं डिविडेंड डिसीजंस। ओके, वित्त पूर्ति निर्णय के लिए कहते हैं फाइनेंस सप्लाई डिसीजंस। ओके, इनका क्या मतलब है तीनों का? विनियोग का मतलब हमें पैसा कहां लगाना है, वित्त पूर्ति के निर्णय का मतलब थोड़ी देर पहले हमने एग्जाम्पल दिया था कि 10 लाख की जरूरत है, कितना आता रहेगा, कहां से आता रहेगा, कितना खर्च होता रहेगा, ये सारी चीजें, अ, वित्त पूर्ति निर्णय में आती हैं। लाभांश निर्णय का मतलब है कि रुपए पैसे को हम कहां पर लगाएंगे, उसके बाद जो अर्निंग होगी उसको हम कितना कितना बांटेंगे, कितना हम पूर्वाधिकार को देंगे, कितना समतांशधारियों को देंगे, कितना हम ऋण के रूप में, ऋण के रूप में तो पहले से फिक्स होता है। तो यहां पर आप लोगों को समझाना है कि ये तीनों चीजें समझने के साथ में वित्तीय निर्णय बहुत आसान हो जाता है। अरे वित्तीय निर्णय दो शब्दों से मिलकर के बना है, वित्तीय प्लस निर्णय। वित्तीय से आशय संस्था में आने वाले धन की व्यवस्था से है और निर्णय से आशय ये तय करने से है कि उसका सदुपयोग कैसे हो सकता है, कहां पर हो सकता है, कितनी मात्रा में हो सकता है, क्या किया जा सकता है, कैसे अच्छे परिणाम निकाले जा सकते हैं, कहां से दूसरी कंपनियों के साथ में हम प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं, जिसमें ये सारी बातें होती हैं, उसके लिए हम कहते हैं वित्तीय निर्णय। तो वित्तीय निर्णय ये वह काम है या वह महत्वपूर्ण कार्य है जिसके माध्यम से धन का प्रयोग, उपयोग, उस पे आने वाला खर्च, सारी बातों को ध्यान में रखते हुए यह महत्वपूर्ण कार्य किया जाता है। यानी अगर हम व्यवस्था करेंगे तो हम लाला जी की दुकान से लें तो सस्ता पड़ेगा, बैंक से लें तो सस्ता पड़ेगा, जनता से लें तो सस्ता पड़ेगा, फिर इनमें से मांगने कौन आ जाएगा, हमारी पोजीशन अगर गड़बड़ हो गई तो ऐसा कौन होगा जो मार्केट में हमारी खिल्ली नहीं उड़ाएगा। इन सब बातों के साथ में व्यवसाय में लगे हुए धन की व्यवस्था करना वित्तीय निर्णय में आता है। तो वित्तीय निर्णय के तीन महत्वपूर्ण प्रकार हैं, विनियोग निर्णय, वित्त पूर्ति निर्णय और लाभांश निर्णय। विनियोग निर्णय में यह देखा जाता है कि तीन चार मशीनें होती हैं, तीन चार तरह की होती हैं, या तुम नए हो तो तुम ये समझ लो कि चार प्रकार के बिजनेस हैं। एक कपड़ा का बिजनेस है, दूसरा किताबों का है, तीसरा लोहे का है और चौथा कोई मान लो मार्केट, अरे ऑनलाइन कोचिंग ही सही, इसी का बिजनेस समझ लो। तो चारों में से हम कौन सा पैसा कहां पर लगाएं, यानी इन चारों में से कितना पैसा लगेगा यह अनुमान लगाना, फिर हम लगाएं ना लगाएं, ये चीजें हमारा विनियोग निर्णय कहलाता है। दूसरे नंबर पे होता है वित्त पूर्ति निर्णय, यानी कोई कारोबार करते हैं तो हमारे रुपए पैसे की व्यवस्था लगातार बनी रहे, ये कहां से होगी, ये वित्त पूर्ति निर्णय यानी वित्तीय निर्णय के प्रकार में। तीसरा होता है लाभांश निर्णय, यानी कंपनी को अगर कहीं ना कहीं नुकसान भी अगर हो रहा है तब भी वो अपनी जो लाभांश है उसकी दर को गिराना नहीं चाहती, वो नहीं चाहती है। जैसे आपके लिए कहीं पर बाजार में सुनने को लग जाए अरे वो दुकान तो अब चौपट होने वाली है, समझ लो कि 20% ग्राहक विश्वास के साथ उसकी दुकान पर जाना बंद कर देंगे, पता नहीं कौन सा पहाड़ गिर जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। वो बेचारा और अच्छे से व्यवहार करना चाहता है और अच्छा व्यवहार करना चाहता है, लेकिन फिर भी बोले अरे उसकी तो लुटिया डूबने वाली है, तो समझ लो उसके यहाँ जाना छोड़ देते हैं। और एक व्यक्ति है व्यापारी, कर्जा कितना भी है, मरा जा रहा डूबने के कगार पर है, लेकिन जब भी आप जाते हो दुकान उसकी चमकती धमकती है, कर्मचारी बड़े फुर्ती के साथ में कार्य कर रहे होते हैं, मालिक बड़े हंसमुख के साथ में व्यापार कर रहा होता है, हंसते हंसते व्यापार, उसके अंदर चाहे कितना भी दर्द क्यों ना छुपाओ, लेकिन आपको क्या लगता है अरे इसी की तो बस मार्केट में यही है, बस जो कुछ है यही है बादशाह, यही है सब कुछ। तो ये चीजें होती हैं, इसलिए ये लाभांश निर्णय business finance वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। ये सब चैप्टर भी आपके लिए आगे पढ़ने को मिलेंगे। तो कैसा लगा आज का क्लास जरूर बताइएगा। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हो ऑफिस का नंबर है, अपने आप तैयारी करना चाहते हो आपके लिए बहुत बहुत अग्रिम शुभकामनाएं। ओके, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो प्यारे बच्चों, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज जो हमारा फिफ्थ सेमेस्टर है, पांचवा सेमेस्टर है, उसका एक आ, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा पेपर है, जो हालांकि चॉइस में है, जिसका नाम है व्यावसायिक वित्त, अंग्रेजी में हम इसके लिए business finance कहते हैं, उसका आज हम श्री गणेश कर रहे हैं। और ये जो हमारा क्लास है, फिफ्थ सेमेस्टर है, ये पेड क्लास में हो रहा है, लेकिन यहाँ से जैसे ही टाइम मिलता है तुरंत हम यूट्यूब पे आकर के और पब्लिक क्लास भी देने का पूरा पूरा प्रयास कर रहे हैं। हालांकि इसका जो फुल वर्जन है वो पेड में ही है। तो यहाँ पर आज मैं शुरुआत कर रहा हूं व्यावसायिक वित्त, जिसको हम business finance कहते हैं, b.com फिफ्थ सेमेस्टर की बेस्ट ऑनलाइन कोचिंग आपको हमारे पास से ही प्रोवाइड हो रही है। और पूरे यूट्यूब पे आप सर्च कर लीजिएगा, पांचवें सेमेस्टर को जितने अच्छे से हमारे यहाँ पर पढ़ाया जा रहा है कहीं पर भी नहीं मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं। और उससे पहले जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हो, nine seven one nine eight triple one zero one office का नंबर है, जहां से आप हमसे जुड़ सकते हो। सबसे पहली बात यह होती है कि जब भी कहीं पर व्यावसायिक वित्त यानी business finance की बात आए तो इसको लिखना कहां से शुरुआत करोगे। देखो, इसको लिखना कि व्यावसायिक वित्त से आशय जो व्यापार हम संचालित कर रहे हैं या किसी व्यापारी के द्वारा अपना व्यापार संचालित किया जाता है या किसी कंपनी के द्वारा अपना कारोबार किया जाता है, उसमें कितने धन की आवश्यकता है और वो कहां-कहां से पूरा करना है। इन दोनों कामों को मिला करके हम व्यावसायिक वित्त कहते हैं। व्यावसायिक वित्त दो शब्दों से मिलकर के बना है, व्यावसायिक प्लस वित्त। व्यावसायिक का मतलब होता है सीधे सीधे धन कमाने के उद्देश्य से किए गए समस्त कार्य, और वित्त से आशय होता है रुपए पैसे से। अतः किसी भी कंपनी को संचालित करने के लिए कितने पैसे की आवश्यकता होगी और वो हम कहां से उपलब्ध कराएं, कहां से हम उसकी व्यवस्था करें जिससे हमारा खर्चा भी कम है और हमारा कारोबार एक अच्छे तरीके से चलता रहे। इसी का प्रबंध करना हमारा व्यावसायिक वित्त कहलाता है। पैराग्राफ चेंज करना और लिखना, जो अब मैं बोल रहा हूं कि जिस प्रकार से मनुष्य को कार्य करने के लिए उसके शरीर में रक्त की आवश्यकता होती है, ब्लड की आवश्यकता होती है, ठीक उसी प्रकार से जो हम व्यवसाय संचालित करते हैं उसमें धन की आवश्यकता।